ब्रेक बाद बिग डिबिट मा आपनू स्वागत छे ने डिबिट चाली रही छे रेप थी अंजान जेरी ते सनी लिओनी ना कॉंडम वड़ा एड थी देश मा रेप वर्षे ते उँ अंजान नू कहुचे सिप्याई नेता अंजान नू कहुचे आपड़ी साथे पुनम पा आपका फॉर्स र्याक्षिन क्या है इस पर जिससे अंजान जी ने कमेंट किया है के रेप बढ़ता है इस तरह के एड से जो मैंने comment सुना है सनी लियोनी के बारे पर ये I think I think मैंने इसे ज्यादा stupid comment मेरे life में नहीं सुना है बहुत ही ज्यादा senseless और बहुत ही ज्यादा छोटी बात कर दी गई है जी जी लेकिन आपको लगता है क्या इससे संस्कृती पर कोई असर हो रहा है जो देश की संस्कृती है हमारी उस पर Well honestly मुझे नहीं लगता लोग smart है और इस TV commercial में कुछ अपने कुछ ऐसा भी नहीं देखा है कि जिसे लोगों की psychology पर फरग किरे या संस्कृती खराब हो मैं जहां तक देखती हूँ अगर कोई normal लड़की road पे भी चलती है normally उसको फिर भी लोग पीछे मुड़ कर देखते हैं all that all that और यहां पर यह जब मैंने statement सुना तो मुझे ऐसा लगता है कि आप शाद लड़कियों की respect मही रह गई है आप कभी भी उटके किसी को भी ऐसा बोल नहीं सकते हो और सबसे खास बात आप रेप जैसे serious issue को आप एक TV commercial का आप एक TV commercial के बात हो which is कोई digest नहीं कर पाई रहा ऐसी चीज़ को तो मतलब मतलब आप आप crime के support से बात कर रहे हो अब लोगों की psychology इतनी ज्यादा वीक है कि आप एक TV commercial देख लोगे और आप बोलोगे ऐसा नहीं होता it does not happen like that वैसे तो बहुत सारी चीज़े internet पे भी है जो लोग सोच रहे है उनकी खुद की सोच शायद ऐसी होती होगी जी जी खुद की सोच ऐसी होती हम भी वही जी बोल रहे है कि मानसिक्ता क्याख जवाबदार होईचे अर्शोक बजरी ते पूना में पन कई हूँ के रस्ता मा चालता होईचे पाचोर जोएचे तेमनी मजाक मशकरी कर रहेचे गंदी कमेंट्स पन आपता होईचे तो आड जोईने सिधा एवी मानसिक्ता उपी थत्ती होईचे अना अमारू जेचे के जे एड छे परिवार साथे पिरस्वा मा आवेचे धर्एक कारिकरमा हर धर्एक थोड़ी छोणों पची एड आपवा मा आवेचे नौर्मली आपड़ा आजकल कहिए छे आपड़ा विरोधी करूछे के स्कूल मा सेक्स एडुकेशन एक साड़ो वर्ड युस था चे पनो बतार सेक्स एडुकेशन करू जोईए ताकि बेनोंने नाना दिक्रा दिक्रियोंने खबर पड़े औने धेकें भी मेचेर अबने अगर आज एड नी वात करूछे और पश्टिक करिशकर करें के अब पिला अनजान भाई आमाल लवारी करें थे कि आएड में कोई भी अंगलती कसूर नथी देखा तो उन्जे एक हेल्धी पॉजटिव चीद देखा रही छे एक रिस्पेट्फुल चीद देखा रहे छे एक स्वाफ चीद देखा रहे छे एक पिलू लुच्चा लफंगा है पिलू पिलू सेंस्यूरस या पिलू गंदु गंदु नथी देखा रहे हूँ एपने तो पर्टिकुरिए आएड अगर तमें फेमिली जोड़े जोड़े नथी चालो ना अथनी बात किरें अथनी सीरियल अवाग स्वावे छे चे दीजिल आमनमा लपी जपी पपी बधु गणु बधु आएच करें तो यह बदू फुल परीवार में शेज तो ए आपने त्यारे कशव ना थी बोलता अबने आएड एक्शुली ती अचुल आ अ आपने बहु स्प्रेनी एड, वह वह आवे छे, एमा करो और एमा तम्हें करो नजिए अशोक जी कहें चे, एमनों एक पॉइंट बहु सर्वाइब लिए बहु आपने पेलुसुट्टिता प्रोटेक्ट करो लोचे पन्हें पर भर्दा प्रोटेक्टिव भरतार्व, गान्क बहुत अच्छे स्टेटमेंट दिया है, मैं काफी खुश हूँ उन लोगों से कि वो इतनी अवेर है और इतनी इलेटरी सी वाली जो स्टेटमेंट आई है, और इसके खिलाफ आके सामने बोलने की हिम्मत किये हैं, I really respect them, सब को मेरी तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन, हाँ मेरी उन लोगों से कॉंटाक्ट नहीं हो पाई है, सनी और डैनियल केनिया में हैं अभी शो के लिए, और लेकिन मैं ये कहना चाता हू माबाप के पेरेंटर गाइड में TV on होते हैं, और निउस देखते हैं, बड़े मैचोर लोग, दूसरे शोस देखते हैं, हर तरह के विग्यापन चलते हैं, डियोस के विग्यापन चलते हैं, इसमें 3-4 लड़कियां इधर उदर से आकर गिरती हैं लड़के के उपर, जैसे नहीं है कि नहीं ठीक है बाबा के भजन चलते रहें जबरस्ती भजन चलते रहें आज इतने बाबाओं के हम कांड देखते हैं यह सारे भजन करने वाले और यह सारे टीवी पे इतने अच्छे प्रमोट करने वाले निर्मल बाबा हो गए फलाना बाबा हो गए डिमका बाबा हो गई रादे मा हो गई और यह लोग इतनी पुब्लिसिटी का फाइदा उठा कर लोगों के अंद विश्वास का लोगों के विश्वास का फाइदा उठा कर लोगों के साथ इतना गलत करते हैं तो कम से कम हम यह जो फिल्म वाले हैं या जो यह इस तरह के एड दिखाते हैं उनका एक message clear होता है भाई हम ये बेच रहे हैं अगर आपको देखना है देखो आपको लेना हो लो नहीं लेना हो मतलो उसके ये नहीं कि अन्जान से पूछने को जाना पड़े या तो किसी और नेता से पूछ हाँ किसी पे किसी पे force नहीं है और उसका एक mature call है उसका एक mature way है present करने का it is not presenting कि रोल पे कोई आके नंगा नाच नहीं कर रहा है रो इस्टेडियम में आके कोई नंगा नाच नहीं कर रहा है पूछन में आप से पूछना चाहूंगे कि क्या लगता है आपको जिस तरह से ये बेतु का बयान कितना जाइज है मुझे इसा लगता कोई इतना चोटा कैसे बात कोई ऐसी बात कैसे कर सकता है खास कर पुब्लिक में और किसी भी लड़की के बारे में वो जो भी हो, कुछ भी काम करती हो आप ऐसा खास करके आप खुछ जब एक politician है घिसेंट नाम है यू केंनोच से बीकेंनोट दिस्रेस्पेक्ट एनी वुमें लोड़ी हस तहट राइग दिस्रिस्पेक्ट एनी विविमन जी-जी वांड खोद bueno तो चार बॉटल वोड का मेरा रोजका हुए आगी तो आपने बैचिओर लोगे तो अपना नती आओ हुटो इला आना पर तो आच्छती कोई बुम नाखि पाड़ी तो यह अपना एक्सेप्ट करीई कि वारंवार कोई चीज आ वहें तो यह अनी इसर पड़े छे पूरुजन में धन्यवाद तमें एक्सेप्ट करियू कि वारमवार कोई चीज नानार बाल को उपपर बतारवाम आवे तो एनी असर पड़े छे इत्लिए हमें क्यवा मांगें छे के धरेक लोकों करोरपती नाती होता के धरेक ना कमरा माला गला कुर बताश़की हुए के कोई काटू जो है क्टार मीं जो है हमो 70 परसेंट वी चे कमरा मा रहे छे लगातारने मानसिक्टा पर छे एक बतावा माचे रिते ना बतावी जोई है नहीं तो पचिक वर इते बतावी जोई है ता में पड़ी दिजाइन करें आपो आडने थो अबसक्तर होई तो रंडे सिंगों न प्रोब्लम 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 थे इस एड के लिए परमिशन नहीं मिला हुआ है जरूर होता है बच्चों के टीवी देखने का टाइम अलग होता है पेरिंस के टीवी देखने का टाइम अलग अलग होता है तो बाप शीज को मिक्स कर रहे हैं, दो बातों को आप मिक्स कर रहे हैं बिल्कुल, बिल्कुल सही का आप बादकार जेवी गमधीर बाबत ने आभी रीटे साकली सकाई नहीं और खास ही वाच चे के नहीं नोंदाएला केसो एने तो सामा जी एकडम खराप बाबत लागे छे एवाकेसो नी संक्यापन मोटी छे ने रेप ने जरूर सबन चे पन भावना बाबत ने साकली और ने निवेदन ना करे जी, कोमल, निवेदन निवेदन करवा जोईगे जीरी ते वाद सामय वच्व जी, जी, संध्याजी, मैं ये कहना चाह रहा था, जैसे बहुत सही बात कहा इनोंने जो टाइम होता है, बच्चों के देखने का टाइम अलग होता है, बड़ों के टीवी देखने का टाइम होता है लेकिन ये जो नेता जी कहना चाह रहे है, जो बार-बार का टाइम होता है, बिल्कुल सही का आपने और अगर ये ऐसे गाने अगर बार-बार बच्चे सुनते हैं तो मैं मानता हूँ कि बच्चे उसको follow करते हैं लेकिन बच्चों को ये समझाए कि वोड़का जो पीने की चीज है वो बड़े होटी किया जाता है अगर बड़े होने के बार-बच्चों को सही जानकारी बच्चों को सही जानकारी देना चाहिए किसी भी बात पर निता जी आज चाहे कोई भी बच्चे हो वो सातवी आटवी दसवी क्लास में आते हैं वो चीजों को जानने समझने लगते हैं उनको as a parents हमें अच्छी सीख देना चाहिए हमें अच्छे way में उनको चीजों के बारे में बताना चाहिए प्रिजिन करना चाहिए इसलिए अगर आप ये सर कबसे अशोग जी बोल रहा है के खांदान के साथ फैमली के साथ नहीं देखी जाएगी तो बहुत है ऐसे भी चैनलर शिट हो जाती है अगर अगर वधारी शूँ पुनम साथे पन वाद करेशू आप ब्रेक बाद पुनम पांडे अमारी साथे जुड़ाए लिया चाहिए